चलिए गाइस, जैसे मैंने लास्ट video में बोला था, इस video में मैं वो स्टॉक्स बताऊंगा जिनको मैंने अभी रिसेंटली बाय किया है और वो स्टॉक्स भी शेयर करूंगा जिनको मैं बाय करने की प्लानिंग कर रहा हूं with all the reasons and obviously support levels भी। तो सबसे पहला जो स्टॉक है वो है मोल्टैक पैकेजिंग। अभी यहाँ पे देख सकते हैं कि इसमें डिस्काउंट जो है वो बहुत बड़ा डिस्काउंट नहीं है, लेकिन जिस तरह का ये स्टॉक मुझे लगता है मैं इसे मिस करना नहीं चाह रहा था, ठीक है। लेकिन फिर भी मैंने जो इसे बाई किया है, मैंने अपने एसआईपी लेवल पे ही बाई किया है। टेलीग्राम पे मैंने बोला था, और आज नहीं, मैंने पहले ही बोला था कि ये मेरे टारगेट में है और मेरा जो टारगेट था वो 845 के आसपास का था और आज मैंने इसे 846 रुपीज़ पे बाई किया है। एक्चुअली आज बाई नहीं किया है या आज ट्रिगर हुआ है। मैंने इसके जीटीटी ऑर्डर को लगा के रखा हुआ था इस प्राइस पे और उसी पे ये ऑटोमेटिकली मार्केट खुलते ही बाय हो गया। अभी ये तो आप मंथली कैंडल का चार्ट देख रहे हो, अगर आप इसे डेली कैंडल के चार्ट में कन्वर्ट करो तो आपको क्लियरली दिखाई देगा कि जो इसका बॉटम था वो एग्जैक्टली वहीं था जहाँ पे मैंने टारगेट दिया था 845 के आसपास, ठीक है। तो I think 845 ये होता तो शायद बाय नहीं हो पाता, इसलिए मैंने एक रुपये ऊपर करके इसे बाइंग लगा के रखी हुई थी, तो इसलिए मुझे ये मार्केट खुलते ही 846 रुपीज़ के प्राइस पे मिल गया। लेकिन चूंकि इसमें सेलर्स ज़्यादा नहीं थे, ज़्यादा सेल नहीं कर रहे थे शेयर को, तो मैंने इसमें क्या किया था, 60 क्वांटिटी बाय करने के लिए लगाई थी, लेकिन मुझे सिर्फ 34 क्वांटिटीज़ ही मिली और बाकी का जो ऑर्डर था वो कैंसिल हो गया। तो कोई बात नहीं, जो भी प्राइस पे हमको जो भी क्वांटिटी मिली है वो बेस्ट मिली है अभी के टाइम पे। अब इसे वापस हम लोग मंथली कैंडल के चार्ट में कन्वर्ट कर देते हैं। अब देखिए, इसमें अगर आप सोचोगे अभी इन्वेस्टमेंट करना है या नहीं वो आपकी मर्ज़ी है, लेकिन मैंने जो आ, सोच के इसमें इन्वेस्टमेंट किया था वो मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो दूसरी चीज़ ये मत भूलना कि इसमें इतना स्कोप अभी भी बाकी है फॉल करने का। ये फॉल करेगा मैं ऐसा नहीं बोल रहा, लेकिन अगर ये यहाँ पे और फॉल करता है तो मेरी जो नेक्स्ट इसमें एसआईपी होगी वो 725 रुपीज़ के ऊपर में नहीं होगी, ठीक है। 725 के नीचे अगर ये जाता है या 725 तक भी आता है तो ही मैं इसमें दोबारा एसआईपी करूँगा, और एल्स मैं इसमें और एसआईपी अभी रिसेंट टाइम में नहीं करूँगा। और अगर ये यहाँ से ऊपर जाता है तो मेरा जो इसमें प्रॉफिट बुकिंग का लेवल होगा वो होगा तेरह सौ रुपये के आसपास। यहाँ पे आके मैं इसे पूरा नहीं बेचूंगा, लेकिन जो मैंने इसमें पैसे लगाए हैं उसमें थोड़ा सा हिस्सा जो है मैंने निकाल लूँगा और बाकी इसमें रहने दूंगा। ये मेरी स्ट्रैटेजी है। ज़्यादातर स्टॉक्स में मेरी यही स्ट्रैटेजी होती है, जो भी मैं इन्वेस्टमेंट का अमाउंट लगाता हूँ उसमें से थोड़ा बहुत जो है मैं अपने प्रॉफिट बुकिंग लेवल पे निकाल लेता हूँ और बाकी कई सालों के लिए रहने देता हूँ। अभी देखिए, ये अगर और गिर जाता है तो ऑब्वियसली इन्वेस्टमेंट के चांसेस बहुत अच्छे हो जाएंगे। अगर आपको इस तरह का माहौल या इस तरह का माहौल देखने को यहाँ पे मिलता है, क्या माहौल, ये जो बॉलिंजर की लाइन आपको दिख रही है ब्लू कलर की, यहाँ पे देखिए इसने इसको ब्रेक किया था, यहाँ पे इसने ब्रेक किया था। तो अगर ऐसे ही करते करते ये इस बॉलिंजर को ब्रेक करता है तो यहाँ पे मैं हंड्रेड परसेंट किसी भी लेवल पे जब ये ब्रेक होगा बहुत अच्छे तरीके से नीचे की तरफ तो मैं किसी भी लेवल पे यहाँ पे एंट्री कर सकता हूँ। ओके, अब देखिए एक अच्छी बाइंग मैंने दिखाई है आपको, तो एक मैं अपनी गलती भी बता देता हूँ। वी मार्ट भी आज मेरा मार्केट खुलते ही सबसे पहले बाय हुआ था। क्यों? क्योंकि इसमें एक बड़ा फॉल आया था, ठीक है। देख सकते हैं minus three point two four percent पे ये बंद हुआ है और बहुत ज़्यादा इसकी कोई बहुत ज़्यादा बोलते हैं ना नाम नहीं है मार्केट में, बहुत ज़्यादा अच्छे स्टॉक्स में काउंट ये नहीं होता, लेकिन वी मार्ट को most of the people we know, okay, कि ये क्या काम करता है, हमने देखा है इसे कई बार, राइट। तो मेरे से गलती ये हो गई कि मैंने इसमें जो जीटीटी का ऑर्डर लगाया था उस ऑर्डर को मैं चेंज करना भूल गया, तो ये गलती आप लोग ना करें, ओके। तो जीटीटी के ऑर्डर्स हर महीने जो भी है लेवल्स वगैरह अपने सिचुएशंस, आई मीन शेयर्स के सिचुएशंस के हिसाब से चेंज करते रहें। तो मैं इस वी मार्ट पे वो भूल गया था और इसलिए मेरा जो है आज ये यहाँ पे ट्रिगर हो गया। क्योंकि मैं अभी भी मतलब इसमें प्रॉफिट में ही हूँ, मैं इसमें लॉस में नहीं हूँ, मतलब जो आज जो इसमें इन्वेस्टमेंट हुआ है उसमें मैं लॉस में नहीं हूँ, लेकिन गलती मेरे से इसलिए हो गई क्योंकि हमने इसमें पहले जो डिस्कशन किया था पिछले video में वी मार्ट के बारे में हमने डिस्कस किया था, वहाँ पे हमने इसके रेसिस्टेंस लेवल और सपोर्ट लेवल को डिस्कस किया था। तो इस सपोर्ट को इसने यहाँ पे बहुत अच्छे से ब्रेक किया। आई मीन अगर ये ब्रेक हुआ है तो ये और नीचे जाने के चांसेस बहुत बहुत स्ट्रॉन्ग है, ठीक है। और मुझे जो है इसका जो टारगेट लगाना था वो अराउंड 1385 के आसपास का लगाना था, लेकिन मैं वो चेंज करना भूल गया, उसकी वजह से मुझे ये थोड़ा महंगा मिल गया। लेकिन मुझे अफसोस इसका इसलिए नहीं है क्योंकि आई मीन अफसोस तो है, लेकिन बहुत ज़्यादा अफसोस इसलिए नहीं है क्योंकि ये बहुत ही लोअर लेवल पे है। तो अगर ये 1385 पे आता है तो उस टाइम मैं देखूंगा कि मुझे इसमें एवरेजिंग करनी है या नहीं, उस टाइम के हिसाब से मैं डिसाइड करूंगा। अगर और भी अच्छे स्टॉक्स मार्केट में रहेंगे तो मैं इसको यहाँ पे एवरेजिंग करने से इग्नोर करूँगा, ठीक है। तो ये जब भी यहाँ से ऊपर जाएगा, जो कि जाएगा ज़रूर मेरे हिसाब से, जैसे यहाँ से ऊपर गया फॉल के बाद, यहाँ पे फॉल हुआ तो फिर ऊपर गया, तो वैसे ही यहाँ से भी ये ऊपर जाएगा तो मुझे अच्छा खासा इस ब्लू लाइन को सपोर्ट सॉरी रेसिस्टेंस मानते हुए अच्छा खासा मुझे ऊपर की तरफ प्रॉफिट हो जाएगा लॉन्ग टाइम में, ठीक है। तो मुझे इसमें कोई टेंशन नहीं है, मैं बस आपसे शेयर कर रहा था कि कुछ इस तरह की गलतियां भी हो जाती हैं, तो डरने का नहीं। अब देखिए अगला स्टॉक बहुत सारे लोगों को पसंद नहीं आएगा, A T G L, Adani total gas limited. इसमें मैंने बहुत ही छोटी बाइंग की है आज, लेकिन प्योर रिस्क के तौर पे, ठीक है। एक ये स्टॉक है और एक और स्टॉक है जिस पे मैंने रिस्की बेट लिया है, आ, लेकिन ये वाला प्योर रिस्क है। आ, इसमें न्यूज़ ये थी आज कि इसके अदानी के, सॉरी पूरे अदानी जो है उनके जो ऑडिटर हैं उनके ऊपर कुछ इंक्वायरी शुरू हुई है, ठीक है। तो उसकी वजह से आज आपको अदानी के शेयर्स जो हैं बहुत बुरी तरीके से गिरते हुए दिखे हैं और उसकी वजह से ये जो है अपने किस लेवल पे आ गया, ये जो मेरा जो इसमें ऑल टाइम लो लेवल था, ऑल टाइम लो लेवल किसको बोलता हूँ मैं, जो मंथली लेवल पे मैं दो लेवल्स बताता हूँ, right, not monthly sorry yearly level पे, ईयरली लेवल पे मैं दो लेवल्स बताता हूँ, ये फर्स्ट एस आई पी और दूसरी फाइनल एस आई पी, ठीक है। तो इसके नीचे मैं क्या करता हूँ, बाइंग नहीं करता कभी भी। मैंने सारे ही वीडियोस में लगभग ये बात रिपीट की है। तो इसमें आज वो लेवल ब्रेक हुआ और यहाँ से ये और नीचे जा सकता है, नहीं जाएगा ऐसा नहीं है, जा सकता है, लेकिन मैंने जस्ट, अ, ये कंसिडर करके कि अगर ये डूब जाता है तो कोई बात नहीं, जो मैंने इसमें पैसे लगाए हैं बहुत थोड़े लगाए हैं, अगर डूब जाता है, जो कि ईजी नहीं है, लेकिन अगर डूब जाता है तो मुझे इसमें कोई फ़र्क बहुत ज़्यादा नहीं पड़ेगा। तो मैंने इसमें फाइव ट्वेंटी फाइव रुपीज़ में बहुत छोटी सी क्वांटिटी ली है, ठीक है। और अपसाइड ये कितना जा सकता है वो आपको दिख ही रहा है। अ, अगर इसमें कुछ भी अच्छी न्यूज़ आने लगती है मार्केट में तो लोग इसमें धड़ाधड़ बाइंग करेंगे, ठीक है। लेकिन जो भी थोड़ा बहुत भी रिस्क से डरते हैं वो इस स्टॉक से दूर रहेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। अगला जो रिस्की बेट मैंने लिया है वो लिया है प्रीति इंटरनेशनल के ऊपर। बहुत ही छोटा मार्केट कैप है इसका, 500 करोड़ भी नहीं है, है ना, अ, शायद डेढ़ सौ दो सौ करोड़ का मार्केट कैप है, बहुत छोटी कंपनी है, लेकिन इसके जो प्रॉफिट्स हैं वो इस तरह के हैं। आई मीन ऐसे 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 इसके प्रॉफिट्स बढ़ते ही जा रहे हैं, ओके। तो बहुत छोटी कंपनी है, इसीलिए बहुत ही छोटा पैसा मैंने इसमें लगाया है pure risky bet long run के लिए, ठीक है। बहुत लंबे टाइम तक मैं इसे रखने वाला हूँ, मार्केट में गिर जाता है उठ जाता है, उससे मैं इसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मैं इसको एटलीस्ट पाँच दस साल के बाद मैं दोबारा रिव्यू करूँगा कि ये कैसा स्टॉक निकल के आता है, ठीक है। तो इसमें मैंने क्या किया था, अ, मैंने एक जीटीटी का ऑर्डर लगा के रखा था अराउंड 155 के आसपास या इससे नीचे के लिए। तो आप देख सकते हैं आज इसमें अराउंड 152.5 या उसके आसपास में कहीं पे, अ, ये टच करके ऊपर गया है 164 के आसपास तक, ठीक है। तो इसमें भी मैं अच्छे खासे प्रॉफिट में हूँ अभी, लेकिन यहाँ से ये और गिर जाता है तो मैं इसमें और बहुत ज़्यादा बाइंग अभी रिसेंटली नहीं करने वाला हूँ। हाँ, इनकेस अगर ये 100 से नीचे चला जाता है तब मैं इसमें दोबारा डिस्कशन करूँगा, अगर इसका प्रॉफिट जो है कंटिन्यूसली ऊपर जाता रहता है तो, ठीक है। तो जो रिस्क लेने वाले हैं वो इसे अपने ट्रैकर में ऐड कर सकते हैं। वैसे तो मैंने आपको बोला था कि मैंने दो रिस्की बेट्स लिए हैं, लेकिन एक्चुअली इसको भी मैं रिस्की बेट में ही काउंट करूंगा, नेटवेब, टेक इंडिया लिमिटेड को। तो इसमें भी मैंने आज, अ, बाइंग की है। मेरा वही ऑब्वियसली जीटीटी का ऑर्डर इसमें लगा हुआ था अराउंड 750 के आसपास का, और ये आज 749.20 पे बंद हुआ है। मतलब कुछ पैसों का, मतलब 80 पैसों का मुझे इसमें नुकसान हुआ है पर शेयर पे। और आप देख सकते हैं कि किस तरह से ये हर महीने गिर रहा है। इस महीने सबसे ज़्यादा गिरा है और तब भी मैंने इसे बाय किया है, ओनली because uh, इसका जो काम है वो मुझे थोड़ा इंटरेस्टिंग लगता है और इसके जो रिजल्ट्स हैं वो भी मुझे डिसेंट लगते हैं। तो बस ये ओवर वैल्यूड ज़्यादा था, उसकी वजह से मैं मान के चल रहा हूँ कि ये अभी गिर रहा है, और कितना गिरेगा ये मुझे नहीं पता, लेकिन, अ, जिस स्पीड में ये गिर रहा है मुझे लगता है कि थोड़ी बहुत रिकवरी तो इसमें हाल फ़िलहाल में देखने को मिलनी चाहिए। इसमें भी आ, मतलब रिस्की बेट मान के मैंने इसमें बहुत छोटी बाइंग की है, बहुत बड़ी बाइंग नहीं की है। उसका रीज़न ये भी है कि ये रिसेंटली आई हुई कंपनी है तो बहुत ज़्यादा मुझे इसमें टेक्निकल डेटा मिल नहीं रहे, सपोर्ट कहाँ बन रहा है, कैसे बन रहा है, ये कुछ भी इसमें शो नहीं हो रहा। ठीक है, तो आप बोल सकते हैं कि ये आँख बंद करके की हुई बाइंग है, पूरी तरह से तो नहीं, फंडामेंटल अच्छे दिख रहे हैं तो इसकी वजह से मैंने बाई किया है। लेकिन हाँ, बोल सकते हैं कि मतलब टेक्निकली इसमें कोई सपोर्ट लेवल नहीं दिखा है, फिर भी मैंने बाइंग की है, तो ये एज अ प्योर रिस्क मैंने इसमें इन्वेस्टमेंट किया है। ओके, तो ये पांच जो शेयर्स थे ये मैंने आज बाय किए और कुछ शेयर्स थे जो कि मैंने मंडे को बाय किए थे जब मार्केट बहुत बुरा उस दिन भी गिरा था, तो उस दिन मैंने एवलॉन वगैरह और बहुत सारे शेयर्स बाय किए थे। एवलॉन की एक बहुत इंटरेस्टिंग मूवमेंट देखने को मिली थी। आप देख सकते हैं कि ये बंद कितने पे हुआ है, 2.10% ग्रीन में बंद हुआ है। लेकिन जो लोग इसे ट्रैक कर रहे थे उनको पता है ये 575 रुपीज़ तक भी गया था और बंद कितने पे हुआ, 489 पे। मतलब ये इस लेवल पे जब ये था तो ये अराउंड 15-20% के आसपास में ग्रीन में था। ओके, और उसके बाद इसमें हैवी सेलिंग आई है, मतलब ये और नीचे गिरने के चांसेस भी रखता है। तो मंडे के दिन मैंने इसमें फाइव हंड्रेड फाइव या इसके नीचे के आसपास में, मैं एग्जैक्टली देख के बता दूंगा, इतने के आसपास मैंने इसमें बाइंग की थी। और उस टाइम भी मुझे मालूम था कि इसका जो मेरे लिए जो सपोर्ट बनता है वो 425 का बनता है, लेकिन यहाँ पे एक मुझे इस तरह का कुछ सपोर्ट बनता हुआ दिखा था जिसकी वजह से मैंने थोड़ी सी बाइंग यहाँ पे करना सही समझा। लेकिन एग्जैक्टली वही हुआ जो मुझे करना चाहिए था। ये मार्केट में थोड़ा सा गिरा उसके बाद भी, और अभी आप देख सकते हैं कि ये 489 पे चल रहा है, मतलब थोड़ा बहुत मुझे इसमें लॉस हो रहा है। ओके, तो अगर ये 425 के आसपास तक आता है तो यहाँ पे मैं इसमें थोड़ी सी एसआईपी और करूँगा और उसके बाद मैं इसमें वेट करूँगा, क्योंकि ये भी कंपनी कोई बहुत ज़्यादा पुरानी अभी नहीं हुई है share market में, तो इसमें भी थोड़े टेक्निकल्स अच्छे से बन जाएंगे तो डिसाइड करने में वो ज़्यादा इजी होगा। वैसे फंडामेंटली अगर देखेंगे और इसके काम वगैरह को देखेंगे तो बहुत ही अच्छी कंपनी है। अगला स्टॉक जो मैंने बाय किया था वो है ग्रीन पैनल इंडस्ट्री। इसमें भी मैंने थोड़ी बहुत आ, आ, मतलब बाइंग की थी। आ, कितने पे, थ्री फोर्टी वन रुपीज़ पे मैंने इसे बाय किया और अभी के टाइम पे आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा ऊपर नहीं है, थ्री फोर्टी सिक्स रुपीज़ है। तो आज भी थोड़ा सा गिरा ही है, आ, लेकिन उस दिन मेरे बाइंग के बाद ये थोड़ा सा ऊपर गया था, जिसकी वजह से अभी मैं इसमें पॉजिटिव में हूँ। लेकिन अगर मुझे ये 300 के नीचे जाता हुआ दिखता है तो मैं इसमें दोबारा से डिस्कशन करूँगा, दोबारा से जो एसआईपी के लेवल मैं कंसिडर कर रहा हूँ वो आपसे शेयर करूंगा। अगला बहुत ज़्यादा पूछा जाने वाला जो स्टॉक है वो है पॉलीप्लेक्स कॉर्प, जिसको मैंने बाय किया है बहुत ही छोटी क्वांटिटी, क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा ये पसंद नहीं है स्टॉक, क्यों पसंद नहीं है मैंने कई बार बताया है अपने पुराने वीडियोस में, लेकिन जो इसमें मैंने बाइंग की थी वो अराउंड टेन सेवेंटी के आसपास की थी और इस कॉन्फिडेंस में किया कि ये बहुत ज़्यादा अभी गिर चुका है। आ, मेरा जो फर्स्ट एसआईपी का लेवल होता है वो यहीं कहीं पे था, तो इसलिए मैंने इसमें बहुत छोटी सी बाइंग की है। और अगर इसमें अगला मैं बाइंग करता हूँ तो वो 565 से पहले मैं नहीं करूँगा। ठीक है, ये बहुत नीचे के लेवल्स में बता रहा हूँ, इस प्राइस का लगभग आधा ही है। तो मैं ये नहीं बोल रहा कि यहाँ तक ये गिरेगा, लेकिन मैं इसमें अब एवरेजिंग नहीं करूँगा, ये मैं बता रहा हूँ। अगर यहाँ तक ये गिर जाता है तब मैं इसमें थोड़ी बहुत एवरेजिंग ऐसे ही मतलब टाइम पास के लिए कर सकता हूँ। बाकी अगर आपकी प्रायोरिटी में पॉलीप्लेक्स कॉरपोरेशन था तो आपको बता दूँ कि अक्टूबर का जो मेरे लिए जो इन्वेस्टमेंट का लेवल था वो यही था, लेकिन आज के दिन ये यहाँ से भी बहुत ज़्यादा गिर के टेन थर्टी सिक्स के आसपास में बंद हुआ है। ठीक है, तो लेवल्स तो ब्रेक करता हुआ ही दिख रहा है नीचे की तरफ, तो और नीचे कहाँ तक ये जाता है हम लोग आने वाले टाइम में देख लेंगे। अगला जो स्टॉक है वो है श्री रायलसीमा, जो कि कमोडिटी केमिकल वाला स्टॉक है और माइक्रो कैप आप इसे बोल सकते हैं। 938 करोड़ का इसका मार्केट कैप है, तो अगर बढ़ जाता है तो बहुत ही ज़्यादा बड़ी कंपनी बनने की इसमें स्कोप है। और थोड़ा भी अगर जैसे पाँच दस हज़ार करोड़ की भी कंपनी अगर हो जाती है तो किसी के यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करने पे वो बहुत ज़्यादा अमाउंट बनने के चांसेस हैं। तो यही सोच के मैंने इसमें इन्वेस्टमेंट किया है एज अ माइक्रो कैप, और माइक्रो कैप है तो ऑब्वियसली मैंने बहुत ज़्यादा बड़ा अमाउंट इसमें नहीं इन्वेस्ट किया है। जो रिस्क फैक्टर इसमें देखने को मिलता है वो है इसका पीई रेशियो जो है वो बहुत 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 ही ज़्यादा कम है। ठीक है, तो मार्केट इसको वैल्यू मतलब बहुत ज़्यादा देता नहीं है, ये इसमें एक रिस्की फैक्टर है। अब देखो, बहुत लोग बोलते हैं कि पीई रेशियो कम रहता है तो ज़्यादा अच्छी बात है, लेकिन मेरे हिसाब से मार्केट अगर उसको वैल्यू ही नहीं दे रहा तो वो बढ़ने में जो है बहुत लंबा टाइम ले सकता है। ठीक है, और मेरी बाइंग के बाद भी अभी इसमें कोई बहुत ज़्यादा प्रॉफिट नहीं है, कुछ पॉइंट थ्री सेवन परसेंट का लॉस ही है। तो मैंने इसे five hundred forty seven point thirty rupees पे मैंने बाई किया है और अभी आप देख सकते हैं इसका प्राइस क्या चल रहा है। ठीक है, तो यहाँ से ये नीचे गिरेगा ऊपर जाएगा इसका कोई अता पता नहीं है। मैंने सिंपली इसे जो अक्टूबर मंथ का एसआईपी लेवल था उसमें बाई किया है, लेकिन अगर ये यहाँ से नीचे जाता है तो फिर मैं इसे चार सौ रुपये के नीचे में ही डिस्कस करना पसंद करूँगा, उससे पहले बिल्कुल भी नहीं। ठीक है, चार सौ रुपये कौन सा, ये जो लेवल है पिछला जो लोअर है सपोर्ट, तो वहाँ से अगर ये नीचे जाने की कोशिश करता है तभी मैं इसमें दोबारा से डिस्कशन करूँगा। अगला जो गिरने वाला स्टॉक है वो है सुप्रिया लाइफ साइंस। इसमें भी मैंने थोड़ा रिस्क लेने की सोची है और इसमें जो मैंने बाइंग की है वो अराउंड टू फोर्टी रुपीज़ के आसपास की है। आप देख सकते हैं टू फोर्टी सिक्स अभी चल रहा है, तो दो ढाई परसेंट के आसपास का मुझे अभी प्रॉफिट हो रहा है, लेकिन यहाँ से ये नीचे गिरेगा ऊपर जाएगा इसका कुछ अता पता नहीं है, क्योंकि जब से आया है तब से गिर ही रहा है। आ, तो देखते हैं इसमें आगे क्या होता है। मैं बस आपको इन्फॉर्मेशन देना चाह रहा था, कंपनी बहुत ख़राब नहीं लग रही है मुझे, तो होपफुली अगर अच्छा परफॉर्म करती है तो इसमें और एडिशन बाद में हम लोग कर सकते हैं। अगला जो स्टॉक है वो है टी सी आई एक्सप्रेस, जिसमें हमने इन्वेस्टमेंट किया है। अराउंड थर्टीन ट्वेंटी वन रुपीज़ के आसपास में मैंने इसमें पैसा लगाया है। चूँकि इसने हमारा रेसिस्टेंस लेवल अभी तोड़ा नहीं है तो बहुत ज़्यादा मैं इसमें कॉन्फिडेंट अभी भी नहीं हूँ, लेकिन हाँ ये बहुत ज़्यादा अभी डिस्काउंटेड प्राइस पे अवेलेबल है, तो इसीलिए अच्छे फंडामेंटल्स देखते हुए मैंने इसमें बाइंग की है। और बाइंग मैं इसमें कर सकता हूँ अगर ये इसी तरह से फॉल करता है, इस रेजिस्टेंस को ब्रेक नहीं कर पाता और नीचे जाता है तो अराउंड टेन ट्वेंटी फाइव रुपीज़ पे मेरी इसमें फाइनल एस आई पी होगी। ठीक है, बहुत ज़्यादा नीचे के लेवल बता रहा हूँ, तो जो मेरी फाइनल एस आई पी है वो इस लेवल पे टी सी आई एक्सप्रेस में होगी। तो गाइज़ यही सारे स्टॉक्स हैं जो मैंने अभी रिसेंटली बाय किए हैं दो दिन में, मतलब बीच में एक दिन मैंने मिस किया था, बाकी और दो दिन में मैंने यही सारे स्टॉक्स जो मैंने आपको बताए ये सारे बाय किए हैं। रीजंस भी मैंने बता दिए, कौन से रिस्की हैं कौन से नहीं हैं, किसमें मैं और एवरेजिंग करूँगा, कब करूँगा, सब मैंने आपको बता दिया है। फिर भी अगर कुछ मिस हो गया है तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखना। टेलीग्राम में मुझे मैसेज नहीं करोगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। मैं क्योंकि उसको बंद करने वाला हूँ, मैंने टेलीग्राम में भी इन्फॉर्म किया है आपको, क्योंकि मैं जो अलग से जो काम करता हूँ, जो मेरा मेन काम है, मेन जॉब है, उसमें मुझे थोड़ा डिस्टर्बेंस होता है, इसीलिए मैं प्रेफर करूँगा आपसे कि मैं यूट्यूब पे जो कमेंट्स आते हैं उनको ही रिस्पॉन्ड करूँ या फिर उनके ही ऊपर मैं वीडियोस बनाऊँ। ठीक है, तो कोशिश करिएगा कि जो मैं वीडियोस डाल रहा हूँ उनके ऊपर ही कमेंट करिए। ठीक है, अब मैंने बोला था इस video में कि मैं कौन से स्टॉक्स में इन्वेस्टमेंट करने वाला हूँ, मैं वो भी इसमें बताऊँगा, लेकिन video थोड़ा सा लंबा होता हुआ दिख रहा है और मैं भी एक छोटा सा ब्रेक लेना चाहता हूँ, तो आ, मैं इस video को यहीं पे स्टॉप करता हूँ और अगले आने वाले video में हम लोग डिस्कस करेंगे कुछ ऐसे स्टॉक्स जिनमें अभी मौका बन रहा है या फिर मौका मुझे बनता हुआ दिख रहा है और मैं उसमें इन्वेस्टमेंट करने वाला हूँ। ठीक है, तो इस video में इतना ही, मिलते हैं अगले video में।